हेलो एवरिवन गुड आक्टरनू आपने MPCA मा आगणना लेक्चर मा डिसकस करियो हतु ट्राफिक कंट्रोल उसिंग माइक्रो प्रोसेसर इलेक आपने ट्राफिक कंट्रोल नुँ माइक्रो कंट्रोलर नुँ यूस करी अने केवी रीतिया आपने ट्राफिक कंट्रोल करी शक्के छे एना विशे चर्चा करी हती हवे, आजे आपने डिस्कस करीशू, SCR ना फाइरिंग खूणानो कंट्रोल आपने केवी जीते करिये छे, हवे, आजे प्विश्चन छे, ए जीतियू मा घणी बार पुछाई गईलो छे, SCR ना फाइरिंग खूणानो कंट्रोल, हवे, योग्य प्रमाण मां टाइमिंग डिलेव, आपने माइक्रू प्रासेलसर आधारी, SCR ना फाइरिंग खूणानो कंट्रोल करी शक्ये छे, हवे, स्टेप अहिया, आपने केटला इक्विपमेंट नी जरू पड़े छे, सवप्रथम तेना विशे चर्चा करी शे, यहां तो पेल्ला तो आपने एस सप्लाई जोईशे, स्टेप डाउन ट्रांसफोर्मर, जीरो काउंसिल डिक्टेटर, एलेके जी आपने काउंसिल कंटीन्यू, काउंट कर से, तेना विशे, माइक्रो प्रोसेसर बेस स्रिस्टम जी होईचे ते, आपने जेने फाइर कराव आपने जोईशे, हवे 0,230V AC सिग्नल ने, आपने पेल्ला तो सु करीशे, स्टेप डाउन करी, और जीरो क्रोसिंग डिक्टेक्टर सर्कीट ने मोखलीशे, जी पन आपने सप्लाई आवेचे, एने सु करीशे, डाउन करीशे, और तेने आपने जीरो काउंसिलिंग डिक् मोखलीशे, हवे ए जीरो काउंसिलिंग डिक्टेक्टर जे छे, ए स्क्वेर वेव उत्तपन न करेचे, लैके जीरो क्रोसिंग काउंट, जीरो क्रोसिंग डिक्टर, जीरो क्रोसिंग डिक्टर जे छे, एनो उप्योक्सु छे, ते स्क्वेर वेव जनरेट करेचे, किवा व ये 0101 थाई छे माटे आपने सव प्रतम अहीं आपने str firing angle control circuit के भी होई छे इना विशेज जगए तो सव प्रतम आपने तेने ac supply आपीछू ac supply आपने transformer ने अंदर आपीछू j supply ने down कर से अब ये down supply j हसे एके वो हसे ac supply हसे लेके महतम थाई 0 थाई 500 थाई महतम थाई ए सिगनल ने zero crossing detector j छे ए आपने ए सिगनल नो square wave मा फेरफा square wave उत्पन करिया आपने छे zero crossing detector सु कर छे आपने sinusoidal wave मा थी square wave उत्पन करिया आपने छे है क्या आपने square wave माड़ी छे हवे a j square wave छे ए सिगनल आपने माइक्रो प्रोसेसर ने आपिया छे अन्ने ते interrupt तरीके और interrupt signal तरीके कारिया करा छे हवे जे माइक्रो प्रोसेसर जे interrupt जे माडल छे एने आपने delay routine शरू थता पेला delay routine द्वारा लेवा मा आवतो समय किटला समय माटे आपने कोई पंस str होई तेने firing खुणो आपने पेलला दो नक्की करवो बड़त होई छे तो ए आपने नक्की करी शू तो आपने जे खुणे आपने जेटला भी प्रोसेसर मा लेवा ता पुल्स जे होई छे ते लेवा मावतो समय किटला जे जीरो ग्रोसिंग हसे अन्य जे str ने मलता जे पुल्स नो जे वच्चे नो गाड़ों हसे ए नक्की करशे किस आपने अपने str नो खुणो नक्की कर छे तो आ थाई क्यो आपनो str नो फाइरिंग तो अहीं आपने लखे लुच्चे कि जे str ने डीले द्वारा केतलो समय लेवा मा आवचे एले कि कोई पन डीले होई तो एना द्वारा आपने खबर पड़े छे कि str नो खुणो सेट थता केतलो टाइम लेचे इ प्रमाणे आपने जुदा जुदा खुणा ओ सेट करवाना होई छे अन्यέλ द्वारा लेवा मा आवतो समय जीरो क्रोसिंग अन्ये str ने मरता पल्स वच्चे नो समय गालों होई छे ओ समय गाला ने अपने str नो फाइरिंग खुणो नकी करे छे एले के ए धर्मियान फाइरिंग खुणो नकी करवामा आवे छे आपन हवे नाइक्स्ट टोपिक छे डेता एक्विजन सि motherfork डेता एक्विजन सिस्टम ई पन घणी बार एक्जाम मा पुछाई गयु छे तो अहीर आपने डेता एक्विजन सिस्टम विशे चलचा करी छुँ अहीर आपने एक प्लेट आपेली छे एनालोग सिग्नल नी प्लेट औने एक बाजू डिजीटल सिग्नल नी प्लेट आपेली छे एक बाजू एनालोग प्लेट सिग्नल आपेली छे औने एक बाजू डिजीटल सिग्नल आपेला छे ट्रांस्ड्यूसर, ट्रोन्ट्रांस्ड्यूसर, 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 अन्ने मल्टिप्लेक्सर, जिये गणी बती बसोंने आउट्पुट आपनने एककर में आपे छे, मल्टिप्लेक्सर, अन्ने दी मल्ट बगेर नो इन्या उप्योग थैलो होई छे अवे अईन्या आपणे सव प्रतं वाद करिए तो उद्योग प्लांट मा तापमान दबान प्रवा वगेरे जिवा भवती मापोने प्लांट मा कारिया मा खुबज अगत्यना होई छे इलेके आपणे जे पन प्लांट होई छे ए हुबज अगत्यनो होई छे हवे डेटा एकविजन सिस्टम जी छे तेमा मापोनने माइक्रो प्रोसेसर ने आधारी सिस्टमना उप्योग द्वारा वाचवा स्टोर करवा प्रोसेस करवा वकेरे माटे तेनों उप्योग थाई छे आवा भौतिक मापो जे होई छे तेमा अंगे निमाही तीने आपने बविश्यमा तेनों उप्योग करी शुँँ अने तेने स्टोर करी शकाई छे मोनीटर डिस्टले करी शकाई छे तेमाज प्रोसेस करी आकडा कीया माहीती आपने मेल विशक्ये छे आवी बदी जे माहीती होई छे तेने आपने प्लांटना ओग्य ओप्रेशन माटे यह प्लांटनों जे पन मेन ओप्रेशन होई तेना माटे आपने तेनों कंट्रोल करी शे अवी अवज्युदिक प्लांटनों वप्रा ती डेटा एक्विशन शिस्टम आपने यह जोई छे जे अवज्यूदिका मा इटले के ऐंडस्रियमा वप्राय छे बहुतिक मापने मापपा माटे ट्रांसड्यूशन नो उप्यो थाई छे बहुतिक माप जे होई तेने मापपा माटे ट्रांसड्यूशन नो उप्यो थाई छे ट्रांसड्यूशर बहुतिक मापने इलेक्ट्रिक सिग्नल माँ फेर गे छे ट्रांस्ड्यूसर नो उप्योग सुछे यहां आपने त्रोन ट्रांस्ड्यूसर बता विला छे तो ट्रांस्ड्यूसर नो उप्योग सुछे जे बहुतिक मां आपने इलेक्ट्रिक सिग्नल मां फेर विये छे जे सिग्नल एम्प्लिफाई करी औने मल्टिप्लेक्स मां आप्पामा आवा छे जे सिग्नल आपने ट्रांसड्यूसर वाड़ा बहुतिक नों इलेक्ट्रिकल मां रूपान थर थाए छे औने इट्रांस्ब्यूजर छे ते सीगनल ने एम्पलिफाई कर से एम्पलिफाईर औने इए एम्पलिफाईर थैला सीगनल मुल्तिप्लेक्सर मा आपमा आवे छे यह आपवाम आवे छे मुल्टीपलैक्सर मार ते सिगनल आपवामा आवे छे मुल्टीपलैक्सर गणा सिगनलों माथी एकत सिगनल, एकत समय सिलेक्ट करेचे પલેટલેશારનું કામ સુચે ંલેશેચે અલ્ટિપલેક્રગ્શાર જ જેચે एक घणा बदा सिग्नलों माथी एकत सिग्नल एकत समय सिलेक्ट करे छे एले एक टाई में एकत सिग्नल सिलेक्ट करे छे हवे ए सिग्नल ने सिलेक्ट थाई गया बाद सिग्नल ने सेंपल औने होल्ड सरकीट ने मोकलवामा आवे छे जे सिंपलि सेम्पल औने होल्ड सरकीट होए एने ए सिगंवलों मल्टी प्लेकर माथी मोकलवामा आवाची जे रूपान तर प्रोसेस करवा माटे मोकलवा मा आवा चे एले के जे पन प्रोग्राम प्रोसेस करवा नी होई तेना माटे ते मोकलवा मा आवा चे कॉंपिटर द्वारा तेने मॉनिटर पर पन डिस्पले थाई शके छे एले के आपने जो कॉंपिटर नो उप्योग करी अने तेने मॉनिटर पर एले के कॉंपिटर पर डिस्पले करू हो तो पन ते थाई शके छे कॉंपिटर डुला डेटा प्रोसेस थया बाद पन आपने तेनों उप्योग योग्या आउटपुट सिंगनल पैदा करवा माटे करिया छे एटले केट DCA, Digital to Analog Converter ने ते मोकलवा मा आवे छे औने एमा मोकलवा थी ते एनालोग मा फेर वी औने पाचुए डी मल्टिप्लेक्स ने आपैज डी में मल्टिप्लेक्स जी सिगनल होई छे एने आपने फरी थी एम्प्लिफाई करी शुँँँँँँँँँँँँँँ आपने मोकल शुकोई एककज एक्चुएटर ने आपने तेने मोकल लिए तो एक्चुएटर नो उप्योग भवतिक मापनू जीवा के तापमान दबान प्रवा बगेरीनो कंट्रोल थाई छे एक्चुएटर सु करे छे तापमान दबान प्रवा बगेरीनो कंट्रोल करे छ तो अहीं आपने च्वाथू चेप्टर कंप्लीट थाई छे, हवे आपने थोड़ा टूका प्रश्णू विशे चर्चा करी लए तो स्टेटिक रेम औने डाइनेमिक रेम एटले शू, स्टेटिक रेम कोने कहे छे औने डाइनेमिक रेम कोने कहे छे, एना विशे आपने अही शर्चा करीशू स्टेटीक रेम मां मेमरी सेल्व तरिके फ्लीफुलोप नों उप्योग थाय छे अध्वा तो फ्लीफुलोप होई छे एक समय एकज बीट शंग राखे छे एकसमय एकज बीट नों स्टोर करी शके जेने आपने स्टेटिक रेम कही शूँ फ्लिफ्लोप जिया सुधी बीट बदलवामा न आवे तिया सुधी जाड़वी राखे चे इलेके जे फ्लिफ्लोप होई जिया सुधी बीट न बदलवामा तिया सुधी ते डेटा ने श्टोर करी राखे चे स्टेटी ग्रेम मा बीट वोल्टेज रुपे संगराती होई छे बीट साना वड़े संगराती होई ते वोल्टेज वड़े संगराती होई छे अब वदारानी रीफ्रेश शरकीत नी जरूर रहती नथी एले के वदारानी कोई पन सरकीत नी जरूर रहती नथी ते मौंगी छे परन्तु तेमा आपने फास्ट डेटा स्टोर करी शक्के छे अने निकाडी पन सक्के छे डेक्स्ट छे डाइनेमिक रेम डाइनेमिक रेम कोने कहे छे तो डाइनेमिक रेम ए मेमरी सेल तरीके मोस ट्रांजिस्टर माँ मोस्ट ट्रांजिस्टर होई छे, जे बीट ने कैपेसीटर चार्ज ना स्वरूपे, कैपेसीटर नो जे स्चार्जर होई, इना स्वरूपे संग्रहवामा आवे छे, डी रेम नो फाइदो ए छे, डी रेम मींज डाइनेमिक रेम नो फाइदो ए छे, के थोड़ा विस्तर मां घणा ट्रांजिस्टर समाई शक्ता होई थी, तेनी गंता के भी होई छे, उची होई छे, अने ए गंता उची होई लिदे, मेमरी सस्ती होई छे, इले के डाइनेमिक म પરોમરી કે વે હય છે સસ્તી હય છે અને એ સસ્તી મેમરી ને લી દે આપણને ફાય દો થાય છે હૌય વે પીરોમ નો ઉપ્યો કરીને તેમાં ઉત્પાધર થઈ શકે છે આ મેમરી ને પ્રોગ્રામ કરવા માટે એ ખાસ ઉદાર ઉપકરણ એટલે કે પી રોમ પ્રોગ્રામરની જરૂડ પડાચે જે મેમરી ને અંદર મેટરીક્સ પરોપે રહિલા રેલા ફ્યૂજો માંથી પસંગીના ફ્યૂજો ને સળગાવી પ્રોગ્રામ કરાચે નેક્સ્ટ છે ઈરેસેબલ મેમરી તો આ મેમરી ફારમવાર પ્રોગ્રામ એજે મેમરી હોજે એને પરમવાર નાણક્ડા વિંડો માંથી અલ્ટ્રા વાય્લેટ લાઇટ પસાર કરી નાશ કરી શકાય છે આ મેમરી ને સામાન્ય કોઈ નવી પ્રોડક્ટ બનાવા કે ઉપકરણો બનાવા થતી નથી ડીકોડાર એટલે શું તેનો બલોક ડાયગ્રામ મધ આવે છે આ પ્રમાણે આપણે એન ઇન ઇન્પૂટ લાયને એન રેસ્ટુ એન આઉટ્પૂટ લાયનો માથી એક સીલાક્ટ કરી પ્રાબલેમ હોય તો જણાઓ થેંક યો